इसका नाम अभी है अभी राम श्राप है या वर्दान पता नहीं पर बश्पन से ही जो भी पढ़ता है उसे याद रखने के लिए से जादा मेहनत नहीं करनी पढ़ती ही जिरक्फ, ही जिरक्फ, ही दिखाना, ठाइम खतम हो रहा है कुछ भी नहीं दिखाई दिया तुने जिरक्फ कहा ना, इतना ही देखने मिलेगा जनरली क्लास्रूम में सब गलती करके मार खाते हैं और ये है कि इस तरह दुनिया और खुद के बीच का फासला कम करने के लिए ये बच्पन से ही कोशिश कर रहा है देखा, दूद पत्थर पीता है, भगवान नहीं इसी को कैपलर रियक्शन कहते हैं ये सब तो पागल है लोगों के विश्वास पर सवाल उठाने के लिए खुद को सौकरिटीज समझते हो दिमाग और शब्दों के बीच में फिल्टर रखना सिखो माइंड और सच को फिल्टर करेंगे तो वो जूट होता है मतलब जूट बून उसके लिए मुझे सजा दे रहे हो पापा इनका नाम मिस्टर दशरत है अभी की माँ गुजर जाने के बाद उसे माँ की कमी महसूस ना हो इसलिए उन्होंने कमला से शादी की इनके पती के गुजर जाने के बाद अपनी पेटी को पिता की कमी महसूस ना हो इसलिए इन्होंने दशरत से शादी की इसकी सौतेली मा है ना, इसलिए इसकी सारी प्रॉब्लिम्स की जड़ यही है क्या है यह? देशरत एक एवरेश ग्रूप बून गैजट आफिसर है यानि अपने मूँ से रिश्वत न मांग कर खुद सामने वाला अपने आप से ही रिश्वत दे दे इस तरहां उन्हें काम करना पसंद है क्या हुआ? पैसे चाहिए क्या? आज से मैं जो खाना खाता हूँ और यहां रहता हूँ उसकी फी कहां से मिले पैसे? पाई टीचर! पाई बरिया! पाई सर! पाई टीचर! पाई बरिया! आज से मैं करप्शन फ्री हूँ मिस्टर दशरत इस तरह अपने पापा के साथ बिगड़े हुए संबंध और निराशा को किताबों पर निकालते हुए वो आई एस से लेकर अमेरिका की एमाई टी तक हर एक्साम में कामियाब हुआ तेश के सारे एक्जाम देते हुए टाइम वेस्ट करने की बजाए किसी एक एक्जाम पर फोकस करता तो पास हो जाता ना? इन एक्जाम्स में वो पास नहीं होगा ये तुम्हें कैसे बता? मतलब क्लियारिटी नहीं है ना? ये उसने खुद के लिए लिखा है और ये सारे उसने अपने एहंकार के लिए लिखे हैं उसके पास तो clarity है, पर उसके आसपास की दुनिया में कोई clarity नहीं है. दिधी, दिधी, आप किसको वोट देने वाली है? विशाखा बानी पार्टी को. पैसा कितना दिया है? पाँच जार. अच्छा, तो आपके CM ने कुछ नहीं दिया क्या? CM ने भी दिया है, 10,000 दिये हैं. उस हिसाब से तो वोट उनी को देना चाहिए? पहले उनको दो बार वोट दिया है. दिधी ने नई पार्टी बनाई है. देखते हैं वो जीतेंगी, तो क्या देंगी? अरे वा, आप तो कितनी होशियार हैं. वैसे, रिटायर आयास ओफिसर र तो वो सारे लीडर्स पैसे देना बंद कर देते हैं. वहना यह लोग तो सबसे पैसे लेकर किसी को भी वोट दे देंगी. यह भी लोग तंत्र की शक्तिया है. तुमने अल्रेडी वोट दे दिया, जाओ. इंक है क्या? नहीं. फेस मैच वा? हुआ. मतलब मेरा वोट क्लियरले रिख आया है, ना? अलो, यह वोटिंग बूत रेक्ट है. सब अपने घर चले जाएए. रुक जाओ, रुक जाओ. कोई वापस मज जाना. यह क्या पागलपन है? रूल के मुताबिक तुम्हारा वोट मिस होता है, तो टेंडर बैलेट पर साइन करना पड़ता है. हट जाओ. मेरा वोट मिस नहीं हुआ है. क्लियरली रिख हुआ है. वोटिंग कैसे हो सकती है? एई, वोटिंग रोकने वाला तू कौन है? यह पूछने वाले तुम कौन हो? पोलिंग ओफिसर हो? नहीं ना? जाओ. कौन है भी? कंसर्ण पोलिंग ओ बैलेट पे चुप-चाप साइन करो और निकलो. टेंडर बैलेट पे मैं सिगनेचर क्यूं करूं? जब क्लियरली मेरा वोट रिख हुआ है. और कितने वोट रिख हुए है, क्या पता? इस भूत को रोक नहीं होगा. बढ़ा मत्यार यहां से निकल लेते हैं. चले, यह. मैं क्या प्रब्लम है? कुछ नहीं. इसका वोट मिस हुआ बोलकर पॉलिंग रोकने की कोशिश कर रहा है. इस नहीं हुआ है. मेरा वोट रिख हुआ है. है. वोट रिख हुआ है. तो बैलेट पे दस्थिकत करके जाओ यहां से. यहां पे लफरा मत करो. ओहू. वोट रिख हु अगर लॉजिकली कहूँ न तो सिर्फ इस एक बूत को नहीं. सारे इलेक्शन को रोकना चाहिए. यह बात यहां नहीं. इलेक्शन कमीशन में जाकर करो. हाँ, मैं वहां भी बात करूँगा. एक वोट के रिख होने में और मिस होने में बहुत बड़ा फर्क है. लॉजिकली रिगिंग फ्री इलेक्शन हिस तफ वेरी फांडेशन अफ एनी डिमाकरसी. इंचार्ज होने के नाथे, इस भूत को तो डिस्क्वालिफाइ कर दीजिए. यह तुमारा बेटा है ना? यह सर. इस दस से टेंडर बेलेट पर साइन करो और जाओ यहां से. वारना अर्बन नक अमेरिका का ड्रीम्स सब परबाद हो जाएगा. निकल जाओ यहां से. शर्म नहीं आती ऐसी बात करते हुए. कलेक्टर के तौर पे आप इस जिले के सरवच प्राधिकारी हैं. आपको उन्हें अरेस्ट करना चाहिए, जिन्होंने पुलीस के होते हुए भी हम पर हाथ उठ अर्बन नेक्सल्स तो वो हैं जिनकी रक्षा करते हुए आप हमे धमकी दे रहे हो. उस समय के लिए इमोशन्स को किनारे रखके बात करते हैं, आओ. तुमने सही कहा मुझे शरम नहीं आती. मुझे ही नहीं बलकि तुमारे पापा और पुलीस को भी नहीं आती. पॉलिटिकल लीडर्स के दवाब में रहने वाले सिविल सर्वेंट्स को कभी नहीं आएगी. अभी तुमने कहा न, उन गुन्डों में और हमें कोई फर्क नहीं है. जोटे, इस देश में हर कोई एंजिनिरिंग पर कितना मिलेगा, मेडिकल में कितना मिलेगा, एम्बीए क कहा, बिना शरम के जीने की आदद बना लेता है. बाहर से पत्थर मत फेको, कभी अंदर आकर देखो तब पता चलेगा. यह बूत विशाखा अवानी का है. डिस्कॉलिफाई करना मुश्किल है. ऐसा करना तुम्हारे लिए रिस्क है. सो, इस वन साइड वार में लाइफ बरबाद मत करो. फ्लाइट लो और निकल जाओ. एक हफ्ते में अमेरिका जाने वालिया, इन सब जंजटों में मत पड़ो. वैसे भी भागने वाले को देश के बारे में बोलने का हक नहीं. जाओ. एए, किसी ने कुछ कह दिया, तो क्या जोश में आकर अपनी जिन्दगी बरबाद कर लेगा? मेरी बात मान, नीचे आजा. एमाइटी छोड़ कर आईएस में आकर क्या हासिल कर लेगा? जिद की वज़े से किसी के हाथों मारा जाएगा या फिर हवालात पहुंच जाएगा? या अमेरिका चला जाएगा और मैं शांती से जिऊंगा, बहुत खुश था. तोरा पढ़ने लेगा फिर इसे, जरा समझा आई इसको. आएस की इंटर्व्यू में तीन में से कोई एक ही सेलेक्ट होता है ना जी? शायद ये फेल भी हो सकता है, अब अब इसे इतनी चिंता क्यों कर रहे हैं? बहुत होश्यार हो, मैंस एक्जाम में पांच्वो में एक पास होता है, जिसे इसने पास कर लिया है, तुझे अपने फैसले पर अफसोस होगा, नीचे आ जाना बेटा? अफसोस होने तक अपने तरीके से जीने दीजिए, मिस्टर दशरत, पच्चीस साल का हो चुका हूँ, मेरी जिन्दगी मुझे जीने दीजिए. ए, पांच साल की उम्र से तु यही तो कर रहा है, फ्लाइ ए, लुक मिस्टर दशरत, इस दुनिया में सबसे अच्छी तरह से मेरे बारे में जानने वाले आप ही हो, टाइम पर टिकेट कैंसल किया होता, तो एक लाग रुपए बच जाते, अब उसे मेरे अकॉंट में मत जोड़ते ना, अगर तुझे अमेरिका नहीं जाना है, तो घर में मत आना, आप इसे घर से क्यों निकाल रहे हैं, यह अपनी मर्जी से पला बढ़ा है, और अब अपनी मर्जी से जीना चाहता है, इसे अमारी ज़रूरत ही क्या है, सुन भाई, अपना पेंटाउस रेंट पर देगा, कम से कम वहाँ पापा तो नहीं होंगे, पांच हजार एक्स्ट्रा दूँगा, बहुत फिक चुका है, चल अबी, वो बैग भी उठा ले, वो फासा तीला पर खड़े होकर, सिम्बा को ना मुड़कर देखके भाग जाने को बोला था, पर मुसफा भी तो भाग सकते थे, सिम्बा को बचाने के लिए दुश्मनों से लड़ाई करनी थी ना, डाड़ी को देखके 24 दिन हो गए है आंटी, फोन भी नहीं किया, उन्होंने, डाड़ी जहां गए है ना, वहाँ सिगनल लई है, इसलिए कॉल नहीं किया, तुम डाड़ी को जितना मिस कर रही हो ना, उतना ही डाड़ी भी तुम्हें मिस कर रहे होंगे, इधर देखो, तुम अगर अच्छे से स्कूल जाओगी ना, तो डाड़ी आ जाएंगे, मायरा, हाई, एनी न्यूस, नो, पुलीस ने क्या कहा, एज यूजवल, कह रहे हैं कि ढूंड रहे हैं, तुम्हें होस्पिलेटल से कोई क्लू मिल पाया क्या भी तक, नाथिंग यार, I'll let you know, if I find anything, ए, मायरा, मायरा, हाँ, तुम्हारे भाईया के मिसिंग होने से इसका नाथि ने मुझे बताया, क्या यही लोग तंत्रे, पिछले हफ़े हुए मतदान में बूत ओपन हुए एक घंटे के अंदर ही अपना वोटरीग होने वाली यूवक का सवाल पूछना गलत है क्या, सवाल गलत सही का नहीं है, एक वोट के चूप जाने से सारी विवस्था क यह गलत है, विवस्था के बारे में प्रैक्टिकल नॉलेज ना रखने वाले ऐसे मूर्ख, अगर देश छोड़ कर चले जाएं तो ही बहतर है, विवस्था के खिलाफ खड़े होने वाले हर इंसान को, एंटी नेशनल कह कर, उन्हें देश से भगाने के लिए देश कोई उ नहीं छोड़ों की, दीदी रुको, जूट बोलने लगाये तू, बोल, सच बता मुझे, क्या किया तुने, रुको, क्या जानवरों की तरा मार रही हो, ये क्या बात हुई, क्या हुए इसी से पूछ लो, क्रिकेट खेलते हुए नाक की हटी तूट गई है, और इसने स्कू तुम जाओ, मैं जाओनगा इसके साथ, ठीक है तुमी जानाओ, मामा जो हो, हुए एक्सक्यूज मी सार, येस, कम इन यह सर आपका बेटा है यह आपके बच्चे हैं इनकी बुवा हूं मैं इसका मामा हूं बोलिये वट्सक्राविम् हलो मैंने तुम्हें लव लेटर नहीं दिया है तुम्हारे भांजे ने मेरी भाती जी को दिया है तो बताईये अब में क्या करूँ क्या पूछ रो क्या करें चाठा मार ऋब उसके गाल पे उसे चाठा लगाऊंगा तो उसकी फिलिंग्स मर जाएंगी क्या शेमलेस थिंग एक्स्क्यूज मी आपके एक्सेंट से लगता है कि आप अमेरिका में पली बढ़ी हो ये इस पर सर्कल कि इसने बनाया तो ये देखकर इसने इसकी नाख फोड़ दी और इसने उसकी नाख फोड़ दी है ना? पीट को मारने वाला मैं नहीं इसमें शेम फिल करने जैसा कुछ भी नहीं है उनके मन में जो लव है वो अलग है और आपके मन में जो लव है वो अलग है बच्चों के नजर में लव का मतलब है सिर्फ पसंद बच्चे अपनी बढ़ती उम्र में हर कदम पर एक नए रिलेशन्शिप के बारे में सीखते हैं उन्हें हम जितना प्यॉरली देखेंगे वो भी उतना ही प्यॉरली देखेंगे सुनो आरिया आंटी को सॉरी बोल कर फिर कभी प्रिया से बात नहीं करोगे प्रिया, पीट, पीट, आरिया को तुमने मारा, इसलिए तुम सॉरी बोलोगे एक मिनट, आप क्यू सॉरी बोल रहे हो ऐसे गधो को एक टांक पर पूरे स्कूल में दॉड़ारा चाहिए वरना हर लड़का हर लड़की को लव लड़की को लव लेटर देता फिरेगा हमारे स्कूल में इस तरह सब के सामने पनीश करने के वज़े से ही वो ऐसा करते हैं इन्हें तो लव शब्द का मतलब भी नहीं पता है प्लीज इन्हे छोड़ दीजे सर no no I won't accept this settlement right now I'm suspending this boy with immediate it's okay sir I'm withdrawing my complaint Priya, Pete, come let's go okay sir you don't have your frustrations with your family in school thank you sir let's go Aria excuse me my name is Abhi hi Myra if you don't ask me, we can tell you a little time excuse me मतलब क्या आप मेरे भतीजे के साथ और मैं आपके बच्चों के साथ टाइम स्पेंड कर सकता हूँ श्या okay please क्यों तुजे हिंदी नहीं आती आती है पर उसे पसंद नहीं है अरे मेरी गुडिया तुम्हें इतनी अच्छी हिंदी किस ने सिखाई मेरे पापा ने ओ ठेक है तुम्हारी आंटी क्या करती है और यहां और कितने देन रहेगी मेरा आंटी टीनिटी कॉलज की मेजिक स्टूडेंट है डैदी के रिसर्च सिंटर से वापस लोटने तक वो यहीं रुकेंगी इसके बाद अमेरिका चली जाएंगी ओहो तो परदेसी पंची है ठेक है मेरा छोटा सा पजल सॉल्फ करोगी तुम हो गोरी और यह है देसी गोरा और तुम्हारी बुआ है देसी तो इतनी छोटी सी फैमिली में इतने रेसेज कैसे हो गए सिली, इस सो सिंपल मेरे दादी इंडियन है, मेरे दादा जी अमेरिकन है डैडी दादा जी की तरह गोरे पैदा हुए और मेरी बूप दादी की तरह पैदा हुई और मैभी मेरे डैडि की तरह गोरी पैदा हुई और पेते मम्मी की तरह पैदा हुआ तर्साल सुवसेंफल पर मेरी मम्मी मर गई अरे मेरी गूडिया I am so sorry, बेटा Hi, your nephew is a smart boy they are such well-mannered kids Thank you. I'm so sorry about their mother. Thanks for your concern. Sunay, you're a music student. If you want to study about local music or you want to study in Tellurum, then I'll take you. Sure, of course. We'll catch up. This is my fiance's call. I need to take this. I'll see you around. Come. Hi. Yeah, I'm good. How are you? Why are you? Auntie didn't ask me about anything. You were asking me. So, what did you tell me? I studied in MIT and studied in MIT, and studied in Delhi, and taught me how to study in Delhi. Give me! Come, come. Come, come. Come, come. Come, come, come. कि अंद्रा समाज पार्टी से अलग होकर आंद्रा प्रचा पार्टी की स्थापना कर पहले चुनाओं में इस सबर्दस जीत हासल करने माली श्रीमती विशाकरवानी को देश के कोने-कोने से प्रांधिय पार्टी का अभिनंदन मिल रहा है यहां ऐसे हालातों में केंद्र में ज्यादा मेजारिटी से जीत हासल करने वाली इंडियन डेमोक्रिटिक बार्टी को हमारा साथ नहीं मिलेगा ऐसा सबस्ट किया विशाक हावानी श्रीमती विशाक हावानी जी के बेटे कई कलूरी MLA विश्नु वर्धन को गवर्नर रमाका लोक तंत्र के चार स्थम्प क्या-क्या है सरकार को चुनने का हक जनता का है मिजॉरिटी रूल्स चुनी जाने वाली सरकार को जाती और धर्म का भेदभाव किये बिना सारी जनता का पालन एक समान करना चाहेंगे कानून और निया विवस्था को दबाव में आए बेना इमानदारी से काम करना चाहेंगे नई सरकार के आते ही राज्य में नौ कलेक्टर्स, छे एस्पीज और दो जज़िस की बदली हो गई है जितने भी मर्डर्स हैं, करप्शन्स हैं, उनके बारे में तीन साल में सूच लेना आखरी दूस साल में वोट दिलाने वाले यूजनाओं के बारे में सूच सकते हैं वोटर छोटे बच्चों जैसे होते हैं सुबह पिटाई करो और शाम को एक बिस्किट का टुकड़ा फेग दो तो खुशी से उचल जाते हैं पूर्वा मुखमंत्र के इशू किये गये सारे कॉंट्रेक्स कलब थे सो वो सारे कॉंट्रेक्स रत कर रिवर स्टेंडर चारी किये जा है मैडम अब तक 30% इन्वेस्ट किया है अब कैंसल करेंगे तो हमें कंपनी बंद करनी पड़ेगी अगर ऐसा हुआ तो नई कंपनीज भी इन्वेस्ट करने की हिम्मत नहीं करेंगे लाखों लोगों की नौकरी चली जाएगी एकोनॉमी भी डाउन हो जाएगी आप लोग सिर्फ अपनी कंपनी के बारे में सूचिए एकोनॉम के बारे में सूचने के लिए हम है अब क्या करें आप ही बदाईए मैडम उस पार्टी के लिए जू किया वही किजिए वाक मत विद्या व्यापार पेशा जैसे फंडामेंटल राइट्स को प्रोटेक्ट करना होगा है गुना भाई आया है अरे अंदर लेकर आना चाहिए था कॉफी पी लेते अगर हर जगा कॉफी पेंगे तो पेट खराब हो जाएगा फैक्टरी में कितने लोग काम करते हैं पांच हजार लोग महिने का कुल पगार कितना होगा कम से कम तीन करोड तो वो तीन करोड इस अकाउन में डाल दोगे तो वरकर्स को पगार हम देंगे सरकार को लेने वाले हर ज़रूरी फैसले में जनता की राय लेनी चाहिए जैसे प्लेभी साइट्स मर्डर भी करना हो तो सोच समझ कर करना होगा तब ही अपोजेशन डिफेंस में आ जाएगी किसानों की इच्छा के मताबिक एडुरू कोड तक तेलरू के आकरमन को रत करने का पिछली सरकार ने कोड से ओडर ले लिया है सुप्रीम कोड की आदेश का मान ना रखते हुए मुडरू कांटूर तक तिलरू पर आकरमन कर मचली का व्यापात कर सकते हैं ऐसा राजिय सरकार ने विवाद स्बत जीयों जारी किया है इस जीयों की वज़े से मत्याकार खुशी मना रहे हैं तो दूसरी और वही की आसपास के किसान विरोध कर रहे हैं अब तक जो हमारे उपर हमले हुए हैं उससे हमारी जिन्दी की बरबाद हो चुकी है हम चिला कर कह रहे हैं तो वापस नए आतिक्रमन की क्या बात कर रहे हैं अगर वो इलेक्शन जीते हैं तो वो क्या सोच रहे हैं कि वो कुछ भी करेंगे हैं इस जीयों से बादित किसा नोने के नाते, इस महने के सोला तारिक को सारे चिले में बंद का ऐलान करता हूँ. देख रहा है इनकी हालत, गवर्मेंट का बदलना यानि पुराने गुंडे अंदर जाकर नए गुंडों का बहार आना है. ये ग्रप रिविश के दिन आकर नकली डॉक्यमेंट्स दिखाकर जगा मेरी ये बोल रहे हैं, क्या हम पागल लगते हैं क्या? इतने सारे एक्जम्स को लिख चुका है, अब इंटर्वियू के लिए भी इतनी सारी बुक्स पढ़ना है, इंटर्वियो केली कोई सेपरेट सिलाबस नहीं होता, इसलिए इतनी बुक्स पढ़नी पढ़ती हैं, अब समझा ना तू, क्यों मैं ऐसे टॉर्चर एक्जम्स न एक ही जगा को दो लोगों को बेचनी के लिए वो कोई पागल नहीं है, मेरी जमीन पर खर बनाकर मुझसे जबान लड़ा रहे तू, हमारी जंदगी से वैसे भी खेती दूर कर चुके हो तुम, दिन रात मेहनत कर बना इस घर को भी तुम चीनना चाते हो मुझसे, जाने की ज़रूरत तुम्हें, लिए जारा डॉक्यमेंट दिखाएए तो, तू यहाँ पर कैसे, रिष्टेदार है क्या, तुम्हारे डॉक्यमेंट में सवे नंबर दूसरा है, आ, वो जब मैंने खरीदा तब बदल गया, बदल गया तो कोट में जाने की ज़रूरत तुम तुमारा क्या है बुडिया, अब किसके आरती उतारना चाहती हो? चल ने, कर बुड़ें! कोई कोट का ओर्डर मांग रहा था ना, कोट खुद आ चुका है! देखने में तो लगता है कि किताब ही कीडे हो, तुम जैसे कीडे जब तक किताबों में रहते हैं, तब तक ही सुरक्षित हैं, बाहर निकल कर बेकार के चीज़ें में टांग अड़ाएंगे, तो हमारे पैरों के नीचे गिर कर कुछ ले जाते हैं, जाओ, अब अपने किताबों में जाकर छुप जाओ, बेकार में पैदा होकर बेकार में बढ़ रहा है तु, सहीगा, पैदा होते ही छूरी हाथ में लेकर बेकार में टांग अड़ाने वालों को मारते हुए बढ़ा हुआ हूँ, जान बड़ी नाजुक चीज है रहे, उफ करते ही बु एड़ लाइट नीचे कर, नीचे कर एड़ लाइट, नीचे कर बुलाना, एड़, कौन है रहे तू, है बदा कौन है तू, हमारे बीच में कोई प्रॉबलम है तो हम सॉल्फ करेंगे ना, अपना हीरोजम जाकर अपने बाप के पास दिखा, एक प्लोट पर दो सर्वे एड़, वो चाकू अंदर रखो, हम आपस में बात करते हैं ना, बात करने जैसा कुछ नहीं है रहे, उस तेलरीक उपर कुछ बंद का ऐलान किया था ना, उसे पीछे ले, वरना, तुझे मार कर, तेरी ही पीवी के साथ, तेरे ही घर में खर बसांब, ग्यान को... Hello Are we going? Don't know She is still on Best Time Kisę baat karrai hai Fiancé Ketana muck lag ayudar? Kabhi-kabhi, 2-3 ghen So what are you doing? How can you say that, you insensitive bastard? You must be a moron to even suggest that. I saw glimps of my future with you and scari वे अरो ब्लुशानी। जस्टा गुँचे शॉटिए वो इसचारि आप ? चार्से अर ये ब्रेकिंड अप ? तर्म अंटी, अर्यों ब्रेकिंड अफितने पूल ? व्यों आपिन अकल नितिन? आर्या इस स्किंड पूल एफ इस अ गुड़्स इंचुरी प्रिया, प्लीज हंग अप्ट फोन एंडू योर हम वोग क्यों आरिया, ब्रेक अब हो गया क्या बता मैंने जानता मामा जी मुझे बर्द संक्चुरी में लेके चलो ना, प्लीज एक हफते मेरा इंट्व्यू है और तुझे बर्द संक्चुरी ले जाओ, जा कर अपने नाना से पुछ ले, जा नहीं, वो बहुत बोरिंग है, प्लीज मामा जी ले चलो ना अपन्त करियार Hey, this is Myra Oh, hi, hi, hi Uh, मैंने बच्चों से प्रॉमिस किया था कि बर्द संक्चुरी ले जाओंगी पर मेरा मूद ठीक नहीं है तो If you don't mind and if you're free, क्या तुम लेकर जाओगे Of course, I'm free only In fact, मुझे भी बोर हो रहा था, मैं लेकर जाओंगा उने Thank you, I'll see you Hello, hello, Myra Yeah? तुमने कहा तुम्हारा मूद अच्छा नहीं है, तुम भी साच चलो कि तो अच्छा लगेगा I promise, you won't regret it मैं तुम्हें बता रहा हो ना, तुम्हें बहुत मजा आएगा Please join us Okay Okay Break-up सुनते ही रेडियो गया जाधा ही तुनने रगा है तु Go push, go push Go push, go push Go push, go push Yay Yay, it was fun Yay इनके पापा रिसर्ज के काम से अफरिका गएं कहकर बच्चों से जूट बोल चुके हैं और उस बात पर यकीन कर ये लोग खुश है ये खुशी उनके चेहरे से कब गायब हो जाएगी सोचकर ही ड़ लगता है भाया को गायब हुए तीस दिन से जादा हो चुके हैं उनके साथ क्या हुआ कुछ नहीं पता जिस दिन वो गायब हुए उसी दिन गुना नाम के गुंडे से मिले ये बात जानकर तो और भी डर लग रहा है पुलिस है कि बिलकुल ध्यान ही नहीं दे रही है सर वरुन मिस हुआ उसके पहले वो कलेक्टर से मिला था मिस हुआ उसी दिन गुना नाम का गुंडा वरुन से मिला था ये किड्नैप केस है सर आपको क्यों नहीं लग रहा है मतलब क्या कहना है तुम्हीं मैंने कलेक्टर ने कुंडो ने मिलकर तुम्हारे भाया को किड्नेप किया है क्या मैं बच्चो को अडॉप्ट करके अपने साथ अमेरिका ले जाना चाहती हूँ बच्चे इंडियन सिटिजन होने की वज़़े से उनके पैरेंट्स की सिगनेचर चाहिए या फिर उनके डेद सेर्टिफिकेट्स चाहिए उनके डेद सेर्टिफिकेट्स चाहिए इस लाइक अम इस्टाग इंडियन लिम्बो विदावट ऐ कॉन्कूजिन दुदा केस ऐसी सिच्वेशन में मेरे लिए बच्चों से बढ़ कर और कुछ भी नहीं है I want to adopt them but that bastard my fiance वो बच्चों को अनाध अश्रमे छोड़ने के लिए कह रहा है इसलिए मैंने उसे छोड़ दिया Myra, लड़कों की ममताना देखने वाला इंसान नहीं हो सकता इस सिच्वेशन में तुम ही उन बच्चों की मा हो यह समझने वाला ही तुम्हारी लाइफ में होना चाहिए सब ठीक हो जाएगा Hello Myra Hanson Yes क्या एक बार आप आफिस आ सकती है Okay He is jakiś आप आप कि और आप आप तेलर उमें मचलिया पकड़ते वक्त मिलिया है इने आसपास कहीं पर भी बॉड़ी नहीं मिली है उनके कपड़ों पर ब्लड स्टेंस भी नहीं है तुमारे भाईया उनकी वाईफ के गुजर जाने के बाद डिप्रेशन की वज़ा से एलकोहॉलिक हो चुके थे हमें इन्वेस्टिकेशन से पता चला है सुइसाइड टेंडनसी भी हो सकती है ऐसा पता चला है सर एक पर उन बच्चों को देखिए सर कोई भी पिता उन्हें छोड़कर स्यूसाइड करने की सोच सकता है आप कोई साइकेटरिस्ट हो सुइसाइड करने वाले का माइंडसेट कैसा होता है ये जानते हो क्या तुम इस केस को सॉल्व करने से ज़्यादा आप कोई से सुइसाइड केस बनाने में ही ज़्यादा इंटरेस्ट लग रहा है ब्लड स्टेंज नहीं है, तो सियूसेड हो गया क्या कर लिग दोगे, बॉड़ी ढूनने की ज़रूरत ही नहीं है वो नदी जाकर समंदर से मिलती है, कहां जाकर तलाच ले बता सकते हो बिना प्रैक्टिकल नॉलेज के बात मत करो देखिए, अगर उन बच्चों की कस्टडी आपको चाहिए हो तो एक तो आपके भईया की दस्तगत चाहिए होगी या फिर उनकी डेट सर्टिफिकेट चाहिए शायद हमें बॉड़ी मिल जाएगी इस होप में इस केस को ओपन रखकर इसी तरह टाइम बेस्ट अगर करेंगे या फिर डेट सर्टिफिकेट लेकर अमेरिका जाकर अपने बच्चों का फ्यूचर संभालेंगी ये एक बार अच्छे से सोच लीजिए ये सेटल्मेंट में दिखने वाला टैलेंट केस सॉल्व करने में दिखाईये सर इसे लोक अपने लेके जाओ हाँ निकर जाएए और क्या कर सक्ते हो यूनिफॉम अच्टे है अभी स्टॉप इट सर बताइए कहां साइन करना है मायरा आर यू ओट ओफ यू माइंड ये मर्ड़र है जानते हुए भी ये लोग ड्रामा कर रहे हैं तुम क्यों नहीं समझ रही हो समझ रही हूँ इसलिए कहां केस क्लोज कर दो उनके लिए प्लीज लीव दिस डैडी को किसने मारा होगा डैडी को किसी ने नहीं मारा बैठा वो मम्मी के पास चले गए लेकिन मायरा अंटी तुम्हें डैडी से ज्यादा प्यार करेंगी पानी की विमुक्ती किसां की प्रदी तेलोरू माफिया का आंच होना चाहिए ए ए स्टप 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 सर आज बंद है गाड़ी स्कूल में पाक कर दीजिए आपको जाना है हमारे आटो वाले ड्रॉप कर देंगे गाड़ी स्टेशन में रखकर दिल्ली जाना है आने तक तीन दीन इहा रहेगी क्या बाई पूलिस पर पत्थर भी नहीं पेके बस में आग भी नहीं लगाया स्कूल मार्केट बंद भी नहीं करवाया यह किस तर का बंद है बॉस ऐसा कुछ भी किये बिना ही एक आदमी ने ब्रिटिश वालों को भगा दिया था सर अब ही तो ब्सक्शुरुवात है दो पहर तक देखना अर जगा आग लगीगी सर वएसा करना यह तो वो पुलिस यहारा ज के गुंड़े ही कर सकते हैं सर हम अगर किसान हो तो आटो क्यूं चला रहे हो किसान की तरह जी नहीं सकते और पड़ाई हम कर नहीं सकते एक बार वो मैप देखे सर तो हमारी कहानी समझ आएगी पिछले तीन सालों में तेले रुके आसपास के गाउं के 900 खिसानों ने आत्मात्य कर ली थी सर ये आपके न्यूस चैनल्स में कभी कबार दिखाई देने वाली खबर हो सकती है सर पर वो आत्मा हत्याय नहीं थी सर हत् ये 40 साल पहले एक वर्क के वोट्स के लिए शुरू हुई कहानी है एक समय में एशिया में सबसे साफ पानी की नदी तेलोरों में थी मचवारों और किसानों को एक समान रूप से जिंदगी दिया करती थी पर उस नदी पर कबजा कर कृत्रिम मचलियों का पालन बढ़ा कर एक व्यक्ति ने सारे मचवारों को अपना वोटर्स बना लिया उसके बाद सोसाइटी, लोन्स, लीज कहकर सारी नदी को अपने कबजे में लेकर उनी वोटर्स को अपनी व्यवस्ता में गुलाम बना चुकी है हजारों करोडों का सामराज्य बना चुकी है उस व्यक्ति का नाम है विशाखावानी उस व्यवार का नाम ही मत्से गंदा फिशरीज है राजनिती से व्यवार को, व्यवार से राजनिती को खरीद कर आज सारे राज्य को अपने कबजे में ले चुकी है इसमें किसानों का क्या नुक्सान हो रहा है? मजलियों को डालने वाले कृत्री महार के कारण पानी खराब हो गया नदी के बांद की वज़े से पानी का स्तर कम हो गया समुद्रे की पानी के उल्टे बहाव के कारण उसके खारे पानी से लाखो एकड की खेती बर्माद हो गई कभी वो नदी ऑक्सीजन देती थी आज जहरीली बन गई है सुप्रिम कोट के ओर्डर के खिलाफ जाकर अपना कभजा बढ़ाती जा रहे हैं सर सरकार खुद गुंडो जैसा बरताव करे तो हम जैसे लोग किसको जाकर सुनाए सर मैंने बोला था ना फ्री राइड है हमारी कहाने पर विश्वास करोगे तो वही हमारा पेमेंट होगा सर सर उस दिन मैंने जो आपको कहा वो मन में मत रखिये आपको उन गुंडों से बचाने के लिए ही ऐसा कहना पड़ा उस पर छे मैनों से शूटेट साइड का ओडर है सर अगर पुलीस ही कुछ नहीं कर पाई तो आप क्या कर पाओगी सर उसे मार भी दिया तो उसकी जगा कोई और ले लेगा वैसे गदे इस सिस्टम में पैदा ना हो उसका ध्यान रखने वाले किसान हुआ गंशॉट की तरह इंटिव्यू देकर इस ओटो वाले किसाद एक चिल्ड बियर मारी एका मरते दम तक याद रखो के सर और दे बेस्ट सर थैंक यू अल दे बेस्ट किसास च चो यू जा हमईखया है किसास किसा स्टम मारी किसा ट्रेन में बार-बार तुमका इंसाइटी हो जाती है, पैनिक करते हो, फिर भी तुमें ट्रेन से ही जाना है इंसान को उसकी मेमरीज डिफाइन करती है उसे उनका सामना करना चाहिए, उनसे भागना नहीं चाहिए वाटेवर यार ये, वहाँ दे करता बता या वहाँ, वहाँsal हाँ, ये, ढूतो, हाँ हर में रुक जाओ, हर रुक जाओ, हर रुक जाओ它 हर रुकियो। एई! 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 एँ! तेलरू की प्रमुखता क्या है? कम से कम दस चताप्त पहले वेंगी राजाओने शासन की अपरांत है Can you name it tourist attraction of your place? तेलरू सारे IAS ओफिसर करप्ट हैं सियाववा है इस पर अपकर क्या ओपीनियन है? पूरी सिस्टम ही करप्ट है सर तो सारे करप्ट है सर With all due respect क्या आप में से कोई ओफिसर्स हैं जो करप्ट नहीं है? क्या आप में हुए रेपिस्ट लाइव एंकाउंटर पर तुम्हारी क्या राय है? मिस्टर अभिराम, आपके पास के गाउं में इंटरकास्ट मेरेज करने वाली है कि उवा जोड़ी का गाउं के लोग विरोग कर रहे हैं और दूसरा गाउं एक लड़की पर ऐसे डटेक कर रहा है पहले आप कौन से गाउं जाएंगे? जो काउं नस्दीक होगा उसी गाउं में पहले जाओंगा सर तो फेर इस एटिट्यूट के साथ उस सिस्टम में कैसे फिट होगे? फिट होने के लिए सिस्टम ही कहा है सर राज की अनायक सरकारी नौकर कोट के दीन खोड़े सम्विधान को समानता से खीचते हुए एक दूसरे की खलती को खंडित करते हुए आगे बढ़ेंगे तब ही ये काड़ी सड़क पर रहेगी सर पर सद्धा की नशे में धुथ ये राज की खोड़ा अगर रास्ता भठक कर बाकी के दो खोड़ों को अपनी मर्जे के मताबिक चला रहा है तो सिस्टम कैसे बचेगा सर कई लाखों लोगों को फिल्टर करके मिले हुए वैल्योबल प्रिंट्स को सिस्टम में धक्यला जा रहा है पर उन्हें सचाई के साथ काम करने का मौका कहां मिलता है सर अगर ये परस्नेलिटी इंटर्व्यू है तो ये परस्नेलिटी वहाँ कैसे मिस हो रही है सर जिन्हें समाज में रहने का हख नहीं है वो गुंडे तिन तहाड़े मासुम बेकासुरों की जान ले रहे हैं तो उन्हें कंट्रोल करने वाली विवस्ता ही उन्हें पाल रही है ऐसे कुछ इंसिडेंट्स देखकर ही इस इंटर्वे में आया हूँ सर उन्हें ये पावा किस ने दी सर? इलेक्शन में वोट देने वाला वोटर सुचता है कि वो नेता उसके जिन्देगी बदलतेगा हमेशा लूटने की कोशिश में ब्यूरोक्राट्स को कंट्रोल करने वाले पॉलिटीशन जंदा के लिए काम ना करके सावकारों के लिए काम करने वाले ब्यूरोक्राट्स 75 साल से सरकार है इसी ब्रहमेजी रहे थे सर पर उस सरकार की असलियत क्या है ये कोई नहीं जानता सर What's the point of this interview, sir? If not a pseudo-intellectual masturbation Mr. Abhiram, इस temperament के साथ आप इस फिल्ड में काम नहीं आओगे I'm sorry Thank you, sir मैंने भी यही रियलाइस किया है एक सिविल सर्वन के साथ इगो क्लैश के वज़े से मैं इस केम में आया था पर आते वक्त रास्ते में ही समझा गया था इस खेल में रूल्स नहीं है बल्कि ये खेल ही नहीं, बस खिलवाड है I'm sorry, cha-cha-cha ये मेरे भाया की कंपाइल की हुई रिसर्च रिपोर्ट से अंकल घर खाली करते वक्त मिली थी मुझे तो ये पक का एक पॉलिटिकल मुर्डर लगता है I wish I could help बट सिस्टम ही रिस्पॉंड नहीं करेगा तो फिर मैं अकेला क्या कर सकता हूँ मैं यूएस जाते ही डबलो एचो में रिपोर्ट कर दूँगी आप यहां से एक एस रियोपन करने में हमारी मदद करेंगे क्या अंकल हे मामा जी घर पे आ गए आयेस बन गए क्या इंटर्व्यू का क्या हुआ हो ना क्या है आपके इच्छा के मुताबिकी हुआ है अंकल ये इंटर्व्यू में हार गया आप जाकर वापस वही टिकेट्स बुक कीजिए इस बार बिजनेस क्लास में बुक करता हूँ बाई अब ही तुम जैसे लोगों को इस सिस्टम में नहीं रहना चाहिए बल्की बाहर रहना चाहिए देश के लिए अच्छा होगा जिस्टेक इजी अभी होप आप सी यू सून बाई अंटी बाई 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 अंकल बाई प्रिया बाई अंकल इस तेवी तस में यू चाहिए अच्छा बाई आओट चल बैट दे मुझे एक टपाफ आउट जाएगा बोलाथा अपर स्रेट कैच लियाना आप ने बूले थे अरे यह तो अभी से धान किग मन या यार चल बैट दे मुझे जोड़ूगा बोलाना नहीं जोड़ूगा बोलाना नहीं तेलरू के नवासी मिस्टर अभीराम ने आएएटे में मेक्यानिकल एंजिनियर की पढ़ाई कर गोल्ड मेडल जी दिया है पिछले चुनाव में इसी यूवक ने चुनाव की विवस्था पर सवाल खड़ा कर दिया था और खबरों में बना हुआ था इतना ही नहीं इस यूवक ने पहले ही अटेप में आवी ऐसी क्रैक कर लिया है जो की काबले तारीव है इस यूवक के इंटेव्यू से कैबिनेट सेकरेटरी के साथ-साथ सारे पानल मेंबर्स इंप्रेस हो गए है अमेरिका की बड़ी-बड़ी कंपनियों से उनके लिए ओफर्ज आ रहे हैं सी, एनी न्यू मेडिसन और वेक्सिन सेंपल टेस्ट में सक्सेस होने के बाद ही मार्केट में इंटेडूश करते हैं पिल्कुल वैसा ध्यान पब्लिक एड्मिनिस्ट्रेटीव में भी अप्लाई करने पर ही वो एक मैच्छ और डेमक्रसी होगा मैं जब से कैबिनेट सेकरेटरी बना तब से चाहे जो पार्टी हो सारे देश में इंपलिमेंट करने से पहले एक ब्रिक लेवल एक्सपेरिमेंट होना चाहिए ऐसी मेरी इच्छा है मिस्टर अभी यू आर डेट एक्सपेरिमेंट आगे भविश में यूपी ऐसी कलेक्टर को बनाने के अलावा उन पर राज्य सरकार के जो भी अधिकार है उन्हें भी अपने हाथों में लेकर इसी दिशा में केंदर सरकार ने एक एक्सक्यूटिव अरेंजमेंट बिल का प्रस्ताव लाया है इस प्रोपोजल के लिए पहले परियोग के लिए आई-एस टॉपर अभी राम को यूपी एसी बोर्ट पश्रिम गोदावरी जिला कलेक्टर के रूप में नियुक किया गया है इस पच्चिस साल के बैचलर के काम के उपर ही इस बिल का फविश्य निर्फर करता है ये केंद्रे सरकार के नेतरित्व के अन्याय का एक और निदर्शन है इस एंटी फेडरल एंड यार स्ट्रोंगली अपोजिंग इस बिल इस रेडिकलोस, अंडेमोक्राइटी देश की सारी शेत्रिय पार्टिया इस बिल का तीवरता से खंडन करती है तुनिया के जितने भी लोकतंत्र देश है वो इसी मॉडल पर काम कर रहे है असल में डेमोक्राइटी इसी को कहते है With the support of the current central government, our target is to achieve that And mark my words, ये एक्सपरिमेंट जरूर फेल होगा He, he is the next furry man He, he is the next furry man He, he, Azal, Azal He, Rovac, is the soldier He, Rovac, is the soldier He, Rovac, is the soldier Shrra, Rovac, is the soldier Good morning, sir How long are you singing? Over the time, these people came from the morning Inspector, I have given you to the royal people I haven't asked about those people I have asked about this इन्हें तो दो हफ्ते हो गए सर जब ये बीमार पढ़ते हैं तो हॉस्पिटल ले जाने पर एक के जगा पर दूसरा आके बैठ जाता है डिमांड्स पूरी होने तक चाहिए जितना भी वक्त लगे टेंट नहीं हटाएंगे ऐसा कहे रहे हैं ये लोग तो फिर हमें और बिट है कि एसाई के विए कर जोड़े हैं प्लीज बीज़ेट आज तक इस जिले के करिक अब भविष्ये एक पॉलिटेशन के हात में हुआ कर्ता था लेकिन आज से वो UPSC बोर्ड के हाथों में है, मतलब इंडिरेक्टली वो भविश्य मेरे हाथों में है, इस बात का ध्यान रहे As you all know, collector is the supreme authority of the district and I am that supreme authority पुराने तरीके में और नए तरीके में एक ही फर्क है अब तक politicians के घरों में secretly हुए settlements आज से यही legally, publicly और peacefully होंगे चुटकी बजाता ही व्यवस्था को बदलने के लिए ये कोई सेनवा नहीं है ना ही मैं भारतियों हूँ और ना ही कोई अपरिचित By choice, बुरे होकर जीना चाहने वाले को कोई नहीं बदल सकता सिस्टम के मताबिक सजा देने के अलावा आप मेंसे कई लोग अच्छे ओफिसस बनकर जीना चाहकर भी ना जीने वाले है उन्हें वो मौका देना ही मेरा लक्ष है और वही असली बदलाव होगा नया आने वाला हर कोई ऐसा ही कहता है सोचकर मजाग समझने वाले पास के जिले में अभी से ट्रांसफर करवालो वरना तुम्हारा करियर बरबाद हो जाएगा ये मेरी गैरेंटी है SP सर सर उस दिवरेकर गुना की केस फाइल लेकर मेरे रूम में आईए अब तक चौदा मर्डस चार रीप्स कुल मिलाकर अठरा अपराध है छे महीने से शूटेट साइट का ओडर है How do you explain this? सर एक special team के साथ 6 महीने से ढूण रहे हैं हम लोग आपको ऐस NSI जॉइन के कितने दिन हुए हैं? तीन महीने सर शूटेट साइट ओडर का मतलब क्या है? जेल काट चुका कैदी बाहर के लोगों को और उनकी मान मर्यादा को हानी पहुँचा रहा है सर उसे देखते ही गोली मार देने का कोर्ट का ओर्डर ऐसा है वो तो बाहर के लोगों को अच्छी तरह दिखाई दीता है कहीं आपको कोई सिलेक्टिव विजिन नाम की बीमारी है सर जिस दिन से आप आए हो उस दिन से मेरी परिमिशन के बिना मेरे स्टाफ को बुला कर उन्ही के सामने साफ साफ मेरी बेज़ती कर रहे हो यानि अब ये लुका छुपी किस लिए अच्छे से बात करते हैं नाम गुना को टच किया तो विशाखावानी से वार डिकलेर करने जैसा ही है ये गुना के साथ साथ उसे मारने वाला भी समाधी में चला जाएगा ये बात गाओ वाले सब जानते हैं इस ट्रांसफर से हमें कौन बचाएगा सर इस ड्यूटी के साथ साथ घर में बीवी बच्चों को संभालने की ड्यूटी भी है हमारी सर एसपी सर आप अज़ेंटली आजी से बात करके दूसरे जिले में ट्रांसफर करवा लीजिए घर की ड्यूटी संभालिए अब जाहिए सर गुना कहां रहता है मैं जानता हूं सर अगर आपका सपोर्ट मिले तो मैं हिम्मत कर सकता हूं सर गुना को शूट करने वाला मारा जाएगा ना चलो वो मौत कैसी होती है मैं भी देखता हूं कर दो करता हूं कर दो और कर दो अबता है जो, लुटाओाए झाल। सुथधकर उस डेपार्टमेंट वाले ने भाई तुम्हे मारने के लिए दो कुत्ते निकले है ऐसा बताया अब तिछ निकले सारे कुत्तों का क्या हाल हुआ यह बताया नहीं क्या तुझे पूछा तो उसने क्या जवाब दिया हम क्या बताये भाई तुम करके दिखाऊ ना दू आदमी और दू बंदूक सब कुछ खट कर दोगे क्या? वहाल जो झाल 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 कि वेड़े जाओ रचा लबाओे जा ह।ालाई लूझ। भाय। हुई हुई कि वाय connectivity देपे नंदें उर फबेंस आए! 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 अौँ तो pância हुँ MB पुई हुई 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 हुख एई ए हुग और पंप और या- Rudolph खडियुख वंग हुख बच पाउ हakyुश हुख बपकल उब बबब व Uno हो हुख हुख मुझे छोड़ दू सर, आप क्या हाँ जोड़ता हूँ सर, सर, एक बात बिल्कुल सही कही तुने नहीं सर, जान बहुत नाजुक चीज है उफ करते ही बुझ जाती है जाहे वो तेरी हो या मेरी हो व्रिख शीत करिटीजा जो अने से लिए. दो फिर्लिः कर दो चलो चलो जो ऑगाजने कैसे दो करूदिए. चेकल, बसूँ Sir? माईरा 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 इनके साथ तो बच्चे भी होंगे जाकर देखो Yes Sir माईरा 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 डॉक्टर डॉक्टर निर्बंद से मिली लड़की एक एनाराई है पता चला कि आज सुबद तीन बजे एनकाउंटर आपरेशन पूरा हुआ है ऐसा पुलिस बता रही है आगे की जांकारी के लिए रहा पुरा खरवाने के बाद अमेरिका वापस लोट रही थी पर फिर रहे गुणा को खोश लिया है और वो अठारा केसिस में मुख्या आरोपी है जिला कलेक्टर मिस्टर अभिराम के आते ही उन्होंने खतरना गुंडे गुणा को खोश लिए उसको मुल्टिपल फ्रैक्शर है और इसके सीर में लगबग 40 ठांके लगेंगे बट शेज लगी शेविल सर्वाइब पर उसको बार बार टॉर्चर करके रेप किया गया है इसलिए पर जो देख विल शर्वाइब बच्चों के बारे में पता चला मार डहादा सर्म क्यों मार दिया और बॉडीज को कहां भेखा गुना के अलावा कोई नहीं चानता है सर नाली के केड़े हैं सर अभी मार देता हूँ एंड काउंटर बता देंगे सर भूलना मत आज हमारे घुस्से में न्याए है मार देंगे करल उसे स्पी जैसा कोई किसी और केस में असली आरोपी को छुड़वाने के लिए इसी तरह एंड काउंटर के नाम से मासूमों को मार दालेगा रोक पाओगे क्या रोक पाओगे क्या तुम अन्याए होने वाले हर बार कानून को अपने हाथों में लेकर चनता पुलीस मीडिया अन्याए व्यवस्था को कंट्रोल करते हैं तो इसे व्यवस्था नहीं कहते कोर्ट और्डर से गुना जैसे आरोपी को मारने के लिए बिना कोर्ट में पेश की आरोपी को मारने में जो फर्क है वही व्यवस्था है सारे गुनहाकारों को गोट में प्रेसेंट करो लोग भूलने से पहले ही इन्हें सजा दिल्वा दो अगर और कुछ करोगे तो उनमें और हम में क्या फर्क रहेगा सीम सबका कौन वै आ रहा है रास्ता क्लियर जान को खत्रा नहीं है फिलहाल वो अनकॉंशियस है केस कौन हंडल कर रहा है डॉक्टर डारेक्टली कलेक्टर साहब हंडल कर रहे है आप लगों का काम है आप ही कीशी है ओके सर गोपाल यस सर तुम यहीं रुको और सब कुछ संभालो ओके मैडम प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए कहा था और इसने कले में बांदी नालायक कहीं का पहले तो इस हास्से से जूज रही विक्टिम जल्दी से ठीक हो जाए यही प्रार्थना है इस इंसिडेंट में पकड़े गए सारे गुनेगारों को कड़ी से कड़ी सजा मिले नियाए विवस्था को यही विंति करती हूं गुणा को हमारी पार्टी ने पाल पोस कर रखा है विरोधी पार्टी तो यही प्रचार करती है वो छे महिने में जो काम नहीं कर पाए वो हमने छे हफ्तों के अंदर-अंदर ही करके दिखा दिया इस हिसाब से गुणा को किसने पाल पोस कर रखा था या आप भी समझ लीची सर कलेक्टर अभिराम के अपॉइंटमेंट को आपने खंडन किया था पर उन्होंने ही इस ओपरेशन को आगे बढ़ कर अंजाम दिया इस पर आप क्या कहना चाहेंगे किसने का आई है यह हमारे सरकर ने प्लान किया हुआ एक सीक्रेट ऑपरेशन था और कलेक्टर अभिराम हमारे चेन ऑफ कमांड का एक पासिंग पॉइंट है बस राष्ट्रो के सारे माफिया का अंत करना ही हमारी पार्टी का लक्ष है और वो इस एंकाउंटर से शुरू हो गया है सारे राष्ट्रो में इस तरह के काम करके हम राष्ट्रो में शांती फैलाना चाहते है पॉलिटिकल लीडर्स हमारे डिपार्टमेंट को फ्रीडम देंगे तो रिजल्ट्स कैसे होंगे यह आप सभी ने देखा है हम चाहते हैं कि आगे भी यह सपोर्ट ऐसा ही चलता रहा सब्सक्राइब करने का है तो मुझे आने से मना कि है तो अइसी बात नहीं है जिसका काम है वो ही इसे अच्छे से कर सकता है कलेक्टर होने के नादे जिले में कोई भी काम हो वो डिरेक्टली है अधिकार है मुझे आफकोर्स सर, आप ही फाइनार अथॉरिटी है, सर ये लूग कौन है? दुनिया में कहीं बर्भी यूएस सिटिजन्स पर क्राइम होता है, तुम आपके असिस्टन्ट की हेल्प करना उनकी ट्यूटी है, और उनका साथ देना हमारी ड्यूटी है, अनी कंसर्न्स? not at all sir, no problem sir, no problem is this the medicine going in there? yes ma'am can I check? this is a wrong dosage prescription किस ने दिया था? chief doctor ने दिया है what's happening here? patient कुमारने का treatment चल रहा है यह mind your language sir, ये लो कौन है? counselor office yours hypotonic cylinder में 30% zeletol दिया है इससे patient की मौत हो सकती है, आपको नहीं पता क्या इसे लिखने वाले आप ही हो ना? sir, वो कोई गलती से हो गया sir जान जाए इसी गलती को गलती नहीं कहते हैं बाहर चलिए sir यहां क्या चल रहा है मैं अच्छी तरह समझ चुका हूँ आप जाकर दूसरे patients को संभालिए कौन हो तुम? यहां क्या कर रहे हो? विशाखावाणी जी का पीडिया हो, sir लड़की के progress का ध्यान रखने के लिए कहा है? प्रोग्रेस यह बात है क्या है कर दो कर दो कर दो कर दो घ्योन अजसे सिर्फ ए लुंचेस्स नॉ मारा अग्राइड,ंपे भीशा,तन करें नियुमारा भीशा,टे मैराइड ऩातन क्या उतरीं वेला है इवाया इस पर करें,भीशर वेला है मैं नमी खेंद ईभिशा,व्ली गाइड,थ मैं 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 करें आइड पर दो उन लोगों ने जिस तरब अरण को मारा था, वैसे मुझे भी मारना चाहते थे मैं लड़की हूँ ना, इससे लिए इस तरह मारने की कोशिश की, मुझे कंट्रोल करने के लिए, मेरी आखों के सामने, बच्चों को, इस वक्ती ब्रेकिंग न्यूज, मंदा हॉस्पितल में जो रेप विक्टिम है, माईरा हांसन, उन्हें अभी-भी होश आ गया है, ऐसा डॉक्टरों का कहना है, लोग माईरा हांसन की तबियत के बारे में अपडेट जानने के लिए बेसबरी से इंतिजार कर रहे हैं। माईरा, मुझे बसे एक बात बता, तुम अन डॉक्यूमेंट्स के साथ आगरी बार किस से मिली थी? मैं यूएस चाहती ही डबलू एचो में रिपोर्ट कर दूँगी, आप यहां से ये केस रियोपन करने में हमारी मदद करेंगे क्या अंकल? मैं यूएस चाहती हैं। मैं यूएस चाहती हैं। अंकि यूए रिप हुआ कैसे, कितने लोगों ने मही दर यूए रिप किया है, क्या इसे गैंग रिप कह सकते हैं। सब प्लीज करें कि इस बार में आपका क्या कहना है। या ये रिप है। हाँ… ये देश का सबसे भायान अग रिप है। ये सिर्फ एक लड़की पर हुआ रिप नहीं है। हमारे 75 साल के लोग तंदर पर रोज हो रहा रिप है। प्रकृति, पर्यावरन, प्राणों पर हो रहा रिप है। इस रिप में विक्टिम एक नहीं है। बलकि माइक्स, कैमरास पख़ड कर खड़े रहने वाले आप लोग। ये सब देख कर सुनकर भी कुछ ना करने वाले लोग। इस रिप में जजा पाने वाले कुन्हेगार चार नहीं है। बलकि एक सामराज जही है। इस इस माइवाइप राधिका। छे महीनों से बिना के और होने वाले एक नसों की बीमारी की शिकार हुई है। आज इसकी दड़कने रुक गई है। मेरे लिए, मेरे बच्चों की लिए। दड़कने वाला दिल। मैं आश्रम मेडिकल कॉलिज में नियूरोलची डॉक्टर और प्रोफेसर का खाम करता हूँ। मैंने और आधिका ने शादी कर ली। मैंने जब से प्रैक्टिस शुरू की है। मैंने किसी को ना समझाने वाले नसों की बीमारी से बाधित होने वाले केसिस फेस की है। महीने दर महीने और पेशिंट्स का काउंट पढ़ता ही चला गया। हमारे जिले में अब तक 3,000 केसिस रजिस्टर हो जुके है। मेरी वाइफ पे इस बीमारी से सिख हुई। तभी उसके बारे में एक क्लू मिला। इस बीमारी से बाधित सारे पेशिंट्स में एक कॉमन हैमिट होती है। हर रोज फिश खाने की। वो फिश तएल्लरो में बढ़कर मजसेगंदा फिशरी्स के जरिये डिस्ट्रिब्यूट होती है। तएल्लरो में असी ठकका फिश टैंक्स मजसेगंदा फिशरीज के लीज में हैं। मीच शॉपज में बचे हुए बेस्ट को मरे हुए जानवरों के एक गेमिकल में पगलाकर मचली öğuk के रूप में देते हैं मचलीय जल्दी से पढ़कर ज्यादा मुनपफा कमाने के लिए वह ऐसा करते हैं तीन साल से इस नदी मे देग पहले से मर जाता है इसके करण सारा तेलरो, सीला इस नाम के बैक्टिरिया से मर चुका है ये बैक्टिरिया नदी के हर मचली के अंदर है काफी हद तक हमारे खाने से पहले ही वो बैक्टिरिया मर जाता है पर कुछ रेयर केसिस में वो जिन्दा बच जाते हैं और डेरिकली ब्रेन पर अटेक करते हैं इस बीमारी से आने वाले हर पेशेंट में ये बैक्टिरिया पाया गया है पंचियों की संख्या कम होती जा रही थी तो पंची ही है ना ये समझ कर ध्यान नहीं दिया पंचियों को जीवन ना देने वाली नदी इनसानों को जीवन कैसे देपाईगी आसपास के लाखों एक रखेत बरबाद होने का कारण और किसानों के आत्मात्याओं का कारण भी ये पुल्यूशन ही है सिर्फ नाम के लिए ये अच्छे नदी का पानी है पर ये पानी पीने के ये उप्योग करने के लाहिए नहीं है ये गंदगी आसपास के लाखों जिंदगी उनको इंफ्लूश कर रही है और इसे निकलेट करके बैठना एक जंदा लाश के जैसा है अटरा साल की उम्र में युएस सिटिजन शिप छोड़कर इंडिया में पढ़कर यहीं पर सेटल हुआ है इन रिपोर्ट से एक्शन लेने के लिए भारतियता अपने मुझ पर लपेट कर भारत देश को अपने कंधों पर ढो रहे है अपने ऑफिशल से मिला ये असली इंडियन वरुन हैंसन हमारे डीसी से मिलने के बाद वो कहीं दिखाई नहीं दिया उसी डीसी से मिलने के बाद इनकी बहन फिलाल हॉस्पिटल में इलाज पा रही माइरा हैंसन वो भी फिर दिखाई नहीं थी सर मैंने अपनी ड्यूटी की थी आफिसर्स को इनफार्म किया था यो नट अ पोस्मेन मिस्टर नचरत नट अ पोस्मेन जिम्मेदार डीसी होने के नादे एक मरन कांड में आपका रिस्पॉंस इतना ही है सर वो रिपोर्ट बेसलेस है रिसर्च गलत है हमारे पबलिक हेल्थ ओफिसर ने काउंटर रिपोर्ट गी थी सर सर वैसे रिपोर्ट बनाने के लिए कहने वाले भी डीसी साहब है ऐसा करने के लिए मुझे भी ओपर से ओडर राये था सर as of now you both are suspended and are under investigation एससर अबसा जाई इसर साहब साल आई सर अबसा जाई एसर पूसलेषा गजाए सर एसर नीच्छे और डाविन की दुनिया में, बापू, और हल्दान कर, एक बापो ने मेरे पिताजी को गिफ्ट किया था, दूसरा मेरे पिताजी ने मुझे गिफ्ट किया, इस से ज्यादा मेरी इन के लिए और कोई वैल्यू नहीं है, प्लीज, बोलिये, जनम देने वाली माँ की तरह होकर, आप किसी की जान कैसे ले सकती हैं, फिलोसोफी के बार में बात करने आया हो, या अपनी प्रॉबलम के बार में बात करने आया हो, तेलूरू से जो प्राण अपनी निकाले हैं, उने वापस लोटाई है, यही मांगने आया हो, क्या कहां? लेकिन जो प्राण निकल चुके वो लोटते नहीं, अपनी मुठी से मुक्त कर दोगी, तो तेलूरू में प्राण वापस आजाएंगे, यही प्रकृती की शक्ती है, पर तेलूरू के सहारे ठाई लाक वोटर्स जीते आ रहे हैं, फिर उनके प्राण का क्या होगा? उनकी जिन्दगी के बारे में सोचकर ही, यह प्रोपोजल लाया अपोजिशन जब आवर में था, तब तो ऐसा नहीं हुआ, अब हो जाएगा ऐसा लगता है तुम्हें तो फिर एक्जेकेटिव होने के नाते, खुद से ही एक्शन लेने के अलावा, और कोई रास्ता नहीं है, माडम एस पर कॉंस्टिउशन, कानुनी सभा आदेश के मताबिक ही, उद्योगियों को काम करना चाहिए लगता है, यह बात भूल गए हो तो एस पर कॉंस्टिउशन, कानुनी सभा आदेश मारण उमका कारण बनता है, तो उद्योगियों को फॉलो करने के जुरूरत नहीं है, फॉलो करेंगे तो आप जैसे लोग हिटलर बन जाते हैं हिटलर हो या गांधी सब जन्ता की ताकत से ही लीडर बने है, और जन्ता मेरे साथ है जिन्दगी और मौत का फर्क बता चलने के बाद, जन्ता जिन्दगी को चुने की मैडम, आपको नहीं चलो तुम्हें एक कहानी सुनाती हूँ राश्ट्र में पहली बार कॉप सूसाइटी का निर्मान करने वाले एक फ्रीडम फाइटर की कहानी असली लोग तंद्रा लोकल गवर्नस में हैं ऐसा लोगों को भाशन दिया करता था लोगों की जिन्दगी सवाने के लिए कम्यूनिस्ट जंडा लेकर सड़क पर निकल पड़ा सब को सुनने के बाद, इलेक्शन से पहले ओपोनेंस ने डाली हुई खांस खाकर आने वाले पाच इलेक्शन में उसे डिपॉसिट भी ना मिले इस तरह हरा दिया उन्हें ही लोगों ने एमेजंसी का सामना करते हुए पुलिस की गोली बारी में अपने दामात को खो दिया तेरा मही ने जील में सड़कर लावारिसों की तरह मौत को कले लगाया उस इनसान का नाम है हानुमंत्रा उनकी बेटी का नाम है विश्या खावानी पिता की लाश को चिता देते वक्त कर भी नी थी उस दिन उसने चिता को आग लगाई अपने पिता की लाश को नहीं बलकि पिता के अंदर समाई सच्चाई को आग लगाई और उनकी लाचारी को उस आग को अपने सीने में रखकर अपने पिता को हराने वाले तंत्रों को अपनी मुठी में रखकर जीते हुए जी रही हुँ आज मतलब जनता को उल्लू बना कर जीनाही आपका तंत्र है एक काटोनिस्ट के बनाय हुए घतिया काटोन को प्रिंट करने से मना करने वाले एक तमीलियन पर घुसे से बॉंबे से साउथ इंडियन्स को मार कर भगा कर प्रचानायक बना और उसके कुछ साल बाद तक नॉर्थ इंडियन्स को अपने राज्ये से भगा कर राज के शक्ती बन चुका था वो फैसिस्ट फैमिली आज उस राज्ये की रोलिंग पाटी है जाती के नाम पर हमारे देश को अलग-अलग करने वाला हर एक गधा एक नायक है सब सीडी के जरिये सबको आलसी बनाने वाली हर पाटी एक रोलिंग पाटी है जहां अज्यान इकठा होता है वहीं धोखा पैदा होता है कलेक्टर मौत क्या है और जिन्दगी क्या है तुम समझाओगे तब भी वो नहीं समझेंगे तुम्हारी आखे गंदी नदी को देख सकती है और मेरी आखे पूरे मेले समुंदर को देख रही है डार्विन के कहने के मताबिक बंदर ही आगे चलकर इंसान बना है किसी भी लोक तंत्र में at any given point of time असी प्रदिश्यत वोटर अभी भी बंदर है इस होशेर माइनोरिटी के पास उस बेवकुफ बंदर के पास एक ही पावर है वोट और ऐसी वेवस्था से क्या मिलेगा और आजकता क्या लावा उन में से जो भी उस बंदर को चाला किसे सिखाएगा वही उस पिरमिट पर होगा और इसी ले चाहे कोई भी डेमोक्रिसी फंक्शन हो तुमारा जो इशुए उस पर मेरा equation simple है नदी के कारण बादित हुए लोग केवल एक लाग है अला पाने वाले वोटर्स की संख्या धाई लाग है यही मेरा हिसाब है और इस प्यूर ले डेमोक्राटिक इस होल थेरी में आप एक छोटा सा लोजिक मिस कर गई मैडम इंसान यहां से यहां तक चेंज तो हुआ है पर इस चेंज को चलाने वाली एक शक्ती है आज आज आपके सामने खड़े होकर सवाल पूछने वाला मनस साक्षे इस वर्जन से नेक्स्ट वर्जन के इंसान में बदलने के लिए आपको एक हफ़ते की महलत देता हूँ अगर तब तक आपके मन में बदलाव आया तो उस रास्ते पर हम एक साथ चलेंगे वारना इसी पहाड से नीचे गिर कर चरित्रहीन हो जाएंगे आप पिलकुल हिटलर की तरह और आपको उन परिणामों के खबर नहीं है और मैं उन परिणामों को देख रहा हूँ थैंक्स पॉर टाइम जाएंगे नहीं आपको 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 देख प्राइम झाल झाल अलग अलग करके प्रांथिया पार्थी को मिटाने के लिए केंद्र सरकार चाल चल रही है उसका एक भाग ये नया कलेक्टर है जो तुम्हारी बली चड़ा रहा है इस कैम में मुझे फसानी की कोशिश में वो तुम्हारी पेट पर लात मारा है इस पल से मच्यक गंदा फिशरी इस मेरा नहीं है तुम्हारा है इस कंपनी में हर एक मच्यकार एक समान का हिस्सेदार है विशागावनी जिंदाब विशाकावनी जिनवादी पाल आप गुस्से से रास्ता रोको के ये जानते हुए भी आया हूँ क्योंकि इस नदी पर आप सभी का हक है पर अभी भी क्या वो नदी आपकी ही है चालीस साल पहले आसानी से यहां मश्लियां फकड रहे थे तब तक वो नदी आपकी थी पर जब जीवन देने वाली इस नदी को लीस पर छोड़ दिया गया उसी दिन ये आपके हाथों से निकल गई या फिर मुझे बताईए आपने इससे क्या पा लिया एक के काम पर चार खाते हुए अपनी बढ़ोत्री में आप ही अर्चन बन रहे हो अपना आलसी पन यहां लेटा कर रखे अपने बचों को भी विरासत में दे रहे हो इस बांद को तूटने से नुकसान आपका नहीं होगा आपको इस चक्र में भसा कर आपसे दस गुना ज्यादा कमाने वाले इस सोसाइटी के प्रेसिडेंट्स आपसे हजारों गुना ज्यादा कमाते हुए आपके भविश्य पर सिंघासन डाल कर बैठी हुई वो न्यूकता है आपका डर, अग्यान, मासूमित, विश्वासी उसके सिंघासन के चार पैर हैं उस सिंघासन को बचाने के लिए, अपने गुनाहों को छिपाने के लिए आज आप सभी को उस कमपनी में भागीदार बनाया गया है पर उसका लाब कभी भी आपको नहीं मिलेगा, यहीं सच है इस नदी में क्या हो रहा है आप जानते हो वो गलत है यह भी जानते हो पर उस जाल से निकल कर पहार देखने के लिए डरते हो किस लिए डरते हो, आखिर किस लिए डरते हो आलस के लिए, या न्याए के लिए सौ साल पहले वेंगी राज समराचे को बचाने के लिए बोरी सासे आये वीर हैं तुम्हारे दादा और परदादा तुम्हारी तरह हर बात और बदलाव के लिए वो तो नहीं डर गए थे ना एक बार डर नाम के इस बांद को तोड़ कर देखिए तो सिंगहासन के पैर टूटेंगे इस मा की हदकडिया खुल जाएंगी देलूरू में एक बार फिर जान आएगी तुम्हारे साथ साथ उन किसानों को भी जंदगी मिलेगी आसानी से मचलियां फकड़ने की शक्ति आप सब में है कुल वृत्ति के आगे आपके बच्चे भी अपनी शक्ति के मताविक आगे पढ़ेंगे मैं यहां आया इस नदी के लिए ही नहीं बलकि आपके भविश्य और आपके बच्चों के भविश्य को भी बचाने आया हूँ तो आप रोकोगे या रास्ता दोगे मर्जी आपकी है और आपकी इजाजत के बिना यहां से एक कदम भी आके नहीं बढ़ाओंगा और एक बांध भी नहीं तोड़ूंगा अव्ड़ूंगा झाल झाल इए कलेकटार तुमने कितना लिया इनसे ये नदी हमसे चीन कर तुम उन लोगों को देना चाहते हो क्या अबे घॉंचो और कितने साल तुमारी चलेगी ह। आओ देख लेते हैं चलो रे मार देते हैं नहीं बोडेंगे नहीं किसी को चांस में मार देंगे हंग面! ए जो ज लुकान! बती जो! मजगलती जो! चुर्णाने कविर टौ्ट चुर्दा लिए पुर्दाने कविर नाओ पुर्दार पुर्दा पुर्दा कि अठाण सेले रे कर दो करते हैं, करते हैं, का एंदार में ऋτιंग तर्काइपरे के हमेना! पाँलिया! एंदार! टाल धान है! होल दिन, कोई लगाटे होल, हो आगे को मुड़ेन होल, हो! अ कड़ intervenus होल, किली वाल झाल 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 क्या हुआ इस दुरखटना में कुल 15 लोग मारे गए हैं और 22 लोग घायल हुए हैं शांती कायम रखने के लिए टेलरू के ग्राम में और आसपास की जगहों पर 144 सेक्शन लागू कर दिया गया है कलेक्टर अभिराम को UPSC बोर्ड ने सस्पेंड कर दिया है इस संघटना से रेजिसलेटिव कंट्रोल से एक्जेकेटिव ब्रांच को अलग करने की राय केंद्र सरकार के लिए एक बड़ा सवाल खड़ा कर रही है प्रजा की समस्याओं के बारे में कोई जानकारी ना रखते हुए गैर समेदाराना काम कर इस मौत को अंजाम दिया गया है ऐसा कहकर कलेक्टर अभिराम का कई राज़किये पार्टीज के नेताओं ने विरोध किया है मैंने पहले ही कहा था कि कलेक्टर अभिराम फेल हो जाएगा केंद्य सरकार ने इस संघट्टा में तुरंट फैसला लेने के लिए सुप्रीम कोर के अंतरगत एक ट्रिबिनल का आयोजन किया है तलरो उस क्याम को कवर अप करने में कलेक्टर अभिराम के पिता का होना भी एक विशेश बात है अब ट्रिबिनल का फैसला क्या होगा असेजी का इंतिजार है हलो गुस्सा आ रहा है ना पर मुझे तो तुम पर इस वक्त तयार ही है ऐसा लग रहा है कि मेरे पिताजी लोट कर वापस आये तुम्हें जिस परिडाम की खोज है वो तुम्हें जंता में कभी नहीं मिलेगा इस देश में कोई भी आरो के बढ़ाई, व्यवसाय, परियावरण, इकोनोमिके बारे में नहीं सूच रहा है उनकी सोच सिर्फ जाती मतभेद उस वक्त की जरूरत को पूरी होने तक सिमित है उनका बदलने का इरादा नहीं है और बदलाव लाने का हमारा को इरादा नहीं है तुमने गुणा को मारा पर मेरी कोई प्रदिकरिया नहीं दी जानते हो क्यों क्योंकि उस बांद पर हजारों गुणा मौजूद हैं। फर्स्ट फेलियर है ना। बहुत दर्द देता है। दीरे दीरे आदत बढ़ जाएगी। हर फेलियर हमें असलियत के और खरीब ले आता है। और विवस्त हमें मिला देता है। हेलो दीदी। अभी, पापा अभी तक घर नहीं लोटे, बहुत डर लग रहा है। पापा किसानों के साथ गये हैं, अभी तक नहीं लोटे है। तुम खबराओ मत, मैं देखता हूँ। अभी, वाट्स हैप्लिंग। माइरा, टोर लॉक कर लो, किसी को भी आने मत देना। अभी? अभी, जे खोटेड़! अभी, खोटेज़! अभी, खोटेड़! लूाँ झाल लूाँ रहने दौगा रहने दौगा रहने दौगा रिश्वत लेकर घलत नहीं करूँगा और अच्छा करने के लिए रिश्वत नहीं लूँगा स्टे ओर्डर किसी भी वक्त आ सकता है लेट्स स्पीड अप देख लो सारे एक्स्प्लोसिफ सही जंग से लगे हैं कि नहीं आज पास के बिल्डिंग्स को नुक्सान न पोचे ओके जीरो टॉल्रेंस कुनो प्राब्लेम हाबेना शाहिब आमीश अप देखेने हो ओके पापा हाँ क्या पूरी बिल्डिंग एक साथ गिर जाएगी वर्ल्ट्रेट सेंटर की तरह हाँ बेटा ऐसे एक साथ कैसे गिर जाएगी क्योंकि डाइनमाइट्स एक साथ उड़ाएंगे कितने डाइनमाइट्स लगाए हैं यह क्या मजाग चल रहा है हमने आपको नोटिस भेजा था लेकिन बिल्डिंग बनती रही हमें इसे गिराना होगा साथ अले छोड़ना तु किससे बात कर रहा है तुझे पता है राहूल सेंगुपता के साथ मैं चीफ मिनिश्टर का भती जाहूं और इस शेहर का सबसे बड़ा बिल्डर आइनो सार तेरी प्रॉब्लेम क्या है क्या चाहिए आइज जस्ट वोर्ण दा बिल्डिंग चुक्म डाउन सा या बात कर रहा है पूरा बिल्डिंग इना देगा पर ये बिल्डिंग पार्क पर इल्लीगली बनाई गई है सुन तुझे बिल्डिंग में दस फ्लट दे दूँगा छोड़ दे इसे रिश्वत लेकर घलत नहीं करूंगा अच्छा करने के लिए रिश्वत नहीं लेता है यू हापी खुश हो ना रेडी सर ओन काउंट थ्री नहीं इवैक्वेट हो गया ना ओन ऐसा मत करना देने के बाद नसरत थ्री टिगर क्या हुआ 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 है क्या हुआ हुआ है क्या हुआ हुआ है ट्रांसफर ओर्डर है क्या है इस्से जायदा क्या हो सकता है गुरू, ज़रा उसे देखो, वो चाहिए क्या तुमे? हाओ, बिल्कुल, वो तुमे मिल जाएगी अब को तो चाहिए, वो में किस टाइब के चाहिए भोलो यह बाजवाली चलेगी? नहीं, जावी मेनेज करता होना मैं आपने देखा नहीं पापा एए, खेल का मतलब बिना देखे कि यह गलतियों को सुधारना है इटीचिस करेक्टर जीतना है तो एक बार ओगे, कमाउन है आख लूँ, आप एक तब मस्त लग रहे हैं मुझे वो पीने का मुट कर रहे हैं अभी पीएगे, अभी प्राइगे, अभी पीना है दूसरी कमपार्टमें शिफ्ट होते हैं नाची एक्स्क्रीज में बात करेंगे और दर्वाजी के पास जाके पीएगे जाओंगा, जरूर जाओंगा बस मुझे थोड़ा सा दूज पिल जाएगा पीने को एक्स्क्रीज में रुखेंगे है कょफ अरुट है कर दिएगी पार आप शिफेगे पार अरुट हो झाल खले जाओंगे एड़े कर, कर एक ता कर एकर एक तो राहुल सेन गुपता ने तुम्हारे लिए गिफ्ट भेजा है सिस्टेम के साथ खिलवार नहीं चलेगा वो तुम्हें मारना नहीं चाता वो वस तुम्हें तोड़ना चाता है अब तुम तूट चुके हो और हमेशा के लिए ऐसे ही रहोगे अब सुरी मिस्टर दशरत उस दिन अपने ट्रेन में अपनी बेटी और पत्नी को खो दिया उसी ट्रेन में मैंने अपनी बेन और मां के साथ साथ अपने पापा को भी खो दिया मेरे पापा मुझे वापस मिल जाएंगे ये छोटी सी आस लेकर इस गेम में आया था मिस्टर दशरत मैं आपको आप से मिलाने आया था मैं हार क्या आपका इस तरह आपमान करना मेरा इरादा नहीं था मिस्टर दशरत I am sorry I am extremely sorry सोच रहो के एक गुण्डे ने मेरी पत्नी और बेटी को मार दिया तो मैं हार क्या वो राक्षस तो पूरी दुनिया में है पर उन्हें विवस्था सजा देगी या फिर पालेगी सवाल ये है मैं वहाँ ट्रेन में नहीं हारा था मेरी असली हार तब हुई जब उन दरिंदों को साथ लोगों के सामने दो मासूमों को मारने की सजा सिर्फ दो महीने हुई कोर्ट रूम में फैसला सुना थे वक्त राहुल सेन गुपता अपनी मुझों पर ताओ देते हुई हसते हुई मुझे देख रहा था उस दिन सच्चाही को तिल तिल मरते हुई देख कर जी रहा हूँ आज जो हुआ वो इस लाश का अंतिम संस्कार है बेटा मैं जानता था कि तु अपनी जगे पर बिल्कुल सही है तुझसे कोई भी गलती नहीं हुई पर तु इस रास्ते पर चलेगा तो मेरे जैसे ही डूट जाएगा यही सोच कर तुझे रोकना चाहा था लेकिन बेटा मैं तेरी आखों में बेवसी नहीं देख सकता मैंने बचपन से ही तुझे हमेशा मजबून बनाया है बेटा शिद्ध से भागने वाला कायर कहलाता है और मरते दम तक लड़ने वाला वीर होता है मेरा बेटा हारा नहीं है और उसे हारना भी नहीं चाहिए तेरी चीट के लिए ये लाश कैसे कावाएगी ये बता बेटा पापा वापस मुझे राह दिखाने वाले मार्क दर्शिक बनो की तेरा साल पहले वेस्ट बेंगॉल बोर्ड से बाहर निकल कर एपी पी एसी एक्जाम दिया था एलरू में पबलिक हेल्थ आफिसर की पोस्ट मिली पहले इंस्पेक्शन में पता चला कि पीने के पानी में सील आइस नाम के खतरनाग बैक्टीरिया मौझूद है जब एक्शन लेने के लिए रिस्पॉंसिबल आफिसर से कंसल्ड किया गया तो उस वक्त के कलेक्टर लेट मिस्टर राज सिंग को मैंने रिपोर्ट दर्ज की थी उस हजारो करोड रुपे के बिजनस की मालिक थी मिनिस्टर विशाखावानी मेरे प्रोपोजल को ये कहकर रिजेक्ट कर दिया गया फिर मैंने रिपोर्ट बदर दिया तो उन्थी मुझे डिस्टिक्ट डिवलपमेंट आफिसर के लिए प्रमोट कर दिया गया योर आनर आज से ठीक चार साल पहले जब किसान बांच से खेतों की बरबादी की समस्या को लेकर मेरे पास आये थे तो मैं जरूरी एक्षन के लिए मत सिपालन मंत्री शरीमती विशाखावानी से सीधे मिलकर एक और रिपोर्ट सम्मिट की थी इस पर मंत्री महोदिया ने मुझे चेतावनी दी थी कि ठेलरू को हाथ लगाने से खून की नदिया बहेंगी और मुझे फेक रिपोर्ट बनाने का आदेश दिया जब वरून हैंसन की रिपोर्ट है तो मैं प्रिवियस कलेक्टर विजे कुमार से मिला और उनसे इस मामले में एक्शन लेनी के लिए रिक्वेस्ट किया पर उन्होंने मुझे कहा कि आने वाले एलेक्शन में मैडम विशाखावानी की पार्टी क्लियर मेजारिटी से आ रही है उनकी मर्जी के खिलाफ जाने से अंजाम बुरा हो सकता है जब फेक रिपोर्ट का आदेश उनसे भी मुझे मिला तो मैंने मजबूर होकर उसे बनाया और सम्मिट कर दिया विटनेस इस एक्सक्यूज़्ट पबलिक हेल्थ ऑफिसर मिस्टर रंगनाथ अगर मैं यह नहीं करता तो मेरी जगह पर किसी और से यह काम करवा लेंगे सोचकर मैंने ही कर दिया ना फॉरेस्ट ओफिसर मिस्टर जनातन राव प्लीडिंग नोट गिल्टी यूर अगर मैंने बहुत सिंपली टीसी जी के आदेशों को फॉलो किया वो काम मैं नहीं तो मेरे अलावा किसी और से करवा लेंगे यह सोचकर मैंने ही कर दिया विट्निस इस एक्सक्यूस्ट एक्स कोलेक्टर मिस्टर विजय कुमार प्लीडिंग नोट गिल्टी यूर अगर जैसा दश्रत जी ने कहा मेरे पास कोई रिपोर्ट नहीं है रिपोर्ट्स को फेक बनाने के लिए मेरे लोगों ने कभी नहीं कहा सर विशाखावानी का इस मामले में कोई दखल अन्दाजी नहीं है श्रिमदी विशाखावानी आई प्लीड नोट गिल्टी यूर अनर मैंने इन में से किसी भी ऑफिसर्स को इंफ्लूएंस नहीं किया है और इस बात का कोई सबूत भी नहीं है बाप बेटा मिलकर अपने किये हुए गुनाहों को छुपाने के लिए मुझ पर इल्जाम लगा रहे हैं मैं पिछले चालीस साल से जनता के लिए लड़ रही हूं और जनता के लिए जी रही हूं इस कलेक्टर ने जो जाल पिछाय है उसमें फसकर मैं अपना वक्त बरबाद नहीं करूंगी इस कैम को बढ़ा हवा देने वाले डी सी जी को कड़ी से कड़ी सजा दी चाए कोट से मेरी यही बिंती है अगर ऐसे ही चलता रहा तो न्याय हो चुका देख लिया ना कल वो केंदर सटकर को गाली दे रहे थी और आज जाके उसी से मिल गई यहां जरूरत की मताबिक अलाइंसेस कैसे बदल जाते हैं क्योंकि यहां सारी पार्टी का एजंडर एक ही है लगता है इन्हें अपने साथ मिलाकर दिल्ली पार्टी गेम खिल रही है इसलिए एक्सपरिमेंटल कलेक्टर को रखा है उनके चेसबोड का तू भी एक प्यादा है बस यह सर आपने न्यूस देखा या आई जस्ट हर्ड सर तो आप जान देएंगे किस रास्ते पर जाना है अफकोस यह सर ठीक है कौन है सर हो मिनिस्टर अब आगे क्या होगा क्या होगा कन्फेशन करके प्यादे जेल में जाएंगे और प्लेयर्स बाहर रहकर और एक नया गेम खेलेंगे मिस्टर अभी राम या एक वर्क के बारे में या गंदरगी में फसे तलूरू के बारे में नहीं है ये नदी ही हम है और ये नदी ही व्यवस्था है इस महीने नौ तारिक को हुआ वाइलेंस किसी के भढ़काने पर तभी के तभी होने वाला वाइलेंस नहीं था कई सालों के लैंड सर्विस, इंस्पेक्शन रिपोर्ट्स, हेल्थ रिकॉर्ड्स को फॉर्ज करते हुए इस खराबी पर उंगली उठाने वाले आफिसर्स को डराते हुए सामना करने वालों को खत्म करते हुए किसानों और मत्सिकारों के बीच स्रिमती विशाखावानी जी ने बनाय हुआ युद्ध वातावरन है वो डीटेल सारे सबूतों के साथ आपके सामने रखी है पर ये विचार उस सचके और इस जूट के बीच हो रहा युद्ध नहीं है सचके और न्याय के बीच हो रहा युद्ध है इस गंदी साजिश की वज़ा बनने वाले वो सारे गुनागार आज राज की अताकत से बचने के लिए अपनी पार्टी को उपर की पार्टी से समझाते के लिए तयार कर रहे हैं वहां का समझाता यहाँ न्याएं पर होने वाला अत्याचार है Your Honor लोग लोग तंतर का मतलब सिर्फ वोट का हक चिलाने का हक है बस इसी भ्रहम में पर बिना बंधे से टूटने वाली व्यवस्था ही उस लोग तंतर की बुनियाद है ना जानते हुए अभी भी उस फ्यूडल व्यवस्था में ही जी रहे हैं जनता ही नहीं बग्कि सीविल सरवंट्स और कोर्ट्स भी उन रूल्स के तले घुलाम की तरह ही जी रहे हैं। सिर्फ उपोजिशन पार्टी इलेक्शन स्ट्राटीशी को सीक्रेटली सुनने के कारण अमेरिका में एक प्रेसिडेंट को ही हटा दिया गया है। पर यहां उत्तर प्रदेश में एक लड़की पर रिपीटेडली अत्याचार करते हुए अपने फैमिली मेंबर्स को मारते हुए दो साल तक असेम्बली अटेंड किया एक एमेले ने। यही है लोग तंत्र और फ्यूडल व्यवस्था के बीच का फर्क। पुलीस ही न्याई व्यवस्था बनकर एंकाउंटर कर रही है तो सारा देश ताली बजा रहा है। न्याई व्यवस्था के लिए इससे बढ़ा कोई अपमान हो सकता है क्या। मर्जी के मताबिक गुनहेगारों को बचाते होई। मर्जी से लोगों को सजा देने वाले विशाखावानी जैसे लोग ही कानून, न्याई और निर्नाई बन चुके हैं। न्याई व्यवस्था अगर अभी नहीं जाग उठी तो फिर कब जगेगी बताई। जनता चुनने वाले लेजिसलेटर्स, उस लेजिसलेशन को अमल में लाने वाले सीविल सरवंट्स, न्याई की रक्षा करने वाली चुड़ी शिरी, ये तीन घोडे जब ठीक से काम करेंगे, तभी वो लोकतंत्र कहा जाएगा, सरकार कहा जाएगा। रास्ता भटके होए उस लेजिसलेटिव घोडे को आज सामने से सवाल पूछ रही है ये एक्सेकिटिव व्यवस्था, या ये व्यवस्था भी अपने पैरों पर खड़े होकर उस घोडे पर जब लगाम लगाएगा तभी होगा ये असली रिपॉब्लेक। आपके इस फैसले में बस एक ही सवाल का जवाब ढूनना होगा या रोना। तेलरों में जिस दिन से ये साज़िश शुरू हुई, उस दिन से 133 लोग सोसाइटी के मेंबर्स वरून हैंसन की तरह गायब हो चुके हैं, सौसे भी ज़्यादा किसानों ने आत्मात्या की हैं, हजारों की तादात में कंस्यूमस बीमारी के शिकार हुए हैं, उनकी जान क का जिम्मेदार अखिर कौन है, लास्ट बट नॉट बिलीस्ट, ये सारे स्केम्स चालीस साल से सबसे ज्यादा फाइदा किसे हुआ, ट्रत्रिती, प्राण और समाज को एक समान रक्षा ना करने वाला निरने सच में, इतने लोगों की जान लेने वाले असली हथ्यारों को स जाना सुनाने वाला फैसला, फैसला नहीं, बल्कि वो सड़े हुए तैलूरों के पानी के समान है, I rest my case, your honor. Sir, Sir? तैलूरों प्रदूशन पर आरून हैंसन और अभी राम ने जो एविटेस सम्मिट किये हैं वो पूरी तरह से सच है, ऐसा टर्मिनल का मानना है. सुप्रीम कोर्ड के आदेश के मुताबिक पांच काउंटर तक ही नहीं, बल्कि नौ काउंटर तक, ज़रूरत पड़ी तो आर्मी की साहता लेकर सभी तैलूरों के बादों को मिटाने का आदेश ले रहे हैं. अर्डरों को प्रजापति निदि और वेपारी होने के नाते, तैलूरू से सबसे ज़्याइधा उठाने वाली श्रिमती विशागा वानी को प्रतम आरूपी निर्धानित करते हुए. उनके साथ साथ जेपुटी कोलेक्टर दशरत, एक्स कोलेक्टर विजे कुमार, फर्स्ट ओफिसर जानारदर राव, हेल्थ ओफिसर रंगनाथन, सेक्शन 299-300-304A, 171-E के तहर इन सब को हम्यारे निर्णेश करते हुए, आज इवन कारावास की सजा सुनाई जाती है हमें उनके इए, आडर, आडर, आडर! कोड का डिस्सिल्लन तोड़ने के जुर्में इन सभी को कस्टडि में ले लिया जाए शब्लेक के अंढर फेस्ला, बदल दूगी देख लेना The court is adjourned How dare you? What an offense is this? नर्सी मा! छोड़ो मुझे! छोड़! नर्सी मा! क्या कर रहे हो तुम लोग? छोड़ो मुझे! I'm sorry, Papa. छोड़ो मुझे! ये मेरी किरफतारी नहीं बिटा. मेरी रिहाई है. छोड़ो मुझे! लिव मियालोर! Hey! तुझे! तुझे क्या लिटा है कि तुझे जीत गया? मैं! अरा कर रहोंगी तुझे! एक हफते में इस फैसले को सुप्रीम कोड से बदल मात होगी, थेखेना! एक हफते के अदर फैसला बदल जाएगा! I will change the world in a week! छोड़ो मुझे! छोड़ो मुझे! ma'am! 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 मैं ना ही आपका दुश्मन हो और ना ही आप मेरी दुश्मन हो आपके पिताजी और मेरे पिताजी को तोडने वाली विवस्थाए हमारी दुश्मन है ये जीत उस वेवस्था पर है इसकी हक्तार आप भी हो wishing you well, मैडम वेवस्था इतनी आसानी से नहीं बदलेगी, बिटा ये वेवस्था कभी नहीं बदलेगी बदलेगी नहीं बदलेगी ये बदलेगी आप, किसे दुश्षा जसा पुश्ण है किर हो बदलेगी, बदलेगी बदल्स काया बदलेगी कि अवेवस्था ए कि अवेश रवे बदलेगी रुको उस तरफ चलो कर दो? कोई अ दुम लो? क्या कर रहे हैं? आपके यो, तोलो तो, अरे रुक जाओ, बांध बादने आये थे हाँ, हाँ, तोलो, किसने भेजा तुम्हे है, किसने भेजा तुम्हे है, रुक जाओ, कौन नदी पर बांध बनाना चाहता है, बोलो, बांध कौन बांध बनाना चाहता है, किसान है, बाधित है, उस नदी को छोड़तो ये कहकर धरना किया था ना, और अब तुम लोगी, तुम लोगी उस नदी पर बांध बना रहे हो, हलो, एमेले यहाँ पर है, आतो, एमेले हो तो क्या हुआ कि बोलो रहे क्यों डर रहे हो तुम लोग हमने ही बनाया है इसमें गलत क्या है तुम्हारी जाती के लोगों ने 40 साल कबजे में रखकर करोड़ों कमाया है हम भी 40 साल फाइदा लेने के बाद नहीं की बात करेंगे क्यों भाई मेरी जाती मेरी जाती कौनसी जाती है रहे कौनसी जाती है क्या कर रहे है क्या कर रहे है शर्म नहीं आती तुम्हें हरे किसे क्या बोल रहा है समझ में आ रहा है तुझे अरे तु खाने खाता है या घास खाता है बता बाबू आप जाहिए बाबू मेरा सब समाल लूँगा कल सुबह होने से पहले एक भी बांद बांद नहीं दिखेगा बाबू आप जाहिए यास जाहिए कर दो पहा है प्रूम्टार रापचे लुड़ इसकता हुआ नहीं पाल प्रूम्टार आपको तो प्रूम्टार प्रूम्टार छाजा चाजा ची मुझे माफ कर देना पेटा एफ या हूझ लाय हा। अह Master देलरू और समुद्र में भी, पूरी तरह छान देले। बीन करके हमारे कलेक्टर अभिराम जी की बॉड़ी को लेकर आएंगे। अजय को लेकर आएंगे।